Hello Everyone, कैसे हैं आप लोग? वेल, आज जो है मैं आ, ये Ramadan Cornermakeover लेकर आई हूँ और इसके लिए मैंने क्या किया है कि अपनी कुछ चीज़ों को फिर से नया बनाया है और रीज़न ये है कि मैं उन चीज़ों को नया लेना ही नहीं चाहती थी, स्पेशली इस बॉक्स को। ये मेरे मतलब डैडी, अम्मी डैडी का है और मैं अपने घर से लाई थी, तो इसको मैं बहुत अपने पास ही मतलब संभाल कर रखती हूँ और इसलिए मैंने इस नए ना बॉक्स लेकर, जबकि आजकल काफ़ी डिज़ाइनर आ रहे हैं, इसको ही थोड़ा सा गोल्डन कलर से इन्हेंस कर लिया। और ये मेरे पास ऐसी Lantern है और भी हैं, तो मैंने इन उनमें से एक सेलेक्ट करके ये गोल्डन कर ली। तो इस बार क्योंकि मैं थोड़ा सा गोल्डन थीम पे ध्यान दे रही थी तो गोल्डन ही मैंने इसको भी कर लिया और कुछ और चीज़ें थी उन्हें भी मैंने गोल्डन पेंट से किया। बाकी जो और यहाँ मैं डी आई वाइज यूज़ करूँगी वो मैं आपसे ऑलरेडी share कर चुकी हूँ। ये एक प्लास्टिक लिड है जो कि खाने बाहर से हम खाना वगैरह ऑर्डर करते हैं उसमें आती है। तो मैंने थोड़ा सीमेंट में कुछ पीछे मैंने जो डी आई वाई आपसे share किए हैं उनमें से कुछ ये सीमेंट बच गया था तो मैंने इसमें फिल कर दिया था और इस तरह से इसको बना लिया। और ये मेरे हाथ जो है ना, ये अवतार फिल्म वाले हो रहे हैं, ब्लू एकदम नीले नीले। <laughs> काफ़ी सारा पेंट का काम किया है। तो अब मुझे नहीं पता कि वो फेवर फेब्रिकल वाले पेंट वो कलर होते हैं ना, उनसे तो ये होता है कि आप जल्दी कर लीजिए, ब्रश भी जल्दी साफ़ हो जाएंगे। बट ये जो होते हैं ना, इनसे ये रहता है कि एक बार में जितना काम आप कर लीजिएगा और फिर ब्रशेस धोना है, हाथ भी ख़राब है, ये वो, तो मैं काफ़ी काम एक साथ जो है करती हूँ। दूसरी बात ये कि बार बार फिर ब्रश वगैरह धोना होते हैं। तो अब ये एक मेरे पास पुराना काफ़ी टाइम से एक लेदर का ये ऊँट था, कैमल, तो मैंने इसको भी गोल्डन कलर से कर लिया है। और अब ये देखें, छोटा सा मैं आपको ये दिखा रही हूँ क्लिप के रूम का इस तरह से था। ये वाला डीआईवाई मैं आपसे पहले share कर चुकी हूँ। तो अभी जो है ये मतलब एट प्रेजेंट ये है रूम का जो भी कुछ मेकओवर वगैरह पिछला हुआ हुआ। इनमें मैंने जो पहले दुपट्टा वगैरह यूज़ कर रही थी वो सब हटा दिया है। एक यहाँ पर इस तरह की चौकी थी, दूसरी मैं ये ऐसे यूज़ कर रही हूँ। यहाँ इस वक्त थोड़ा ज़्यादा सामान मुझे यहाँ रखना होगा। और अब यहाँ पर मैं ऑफ वाइट एक ये मेरा सोफ़ा कवर है उसको यूज़ कर रही हूँ। और एक मैंने पहले डीआईवाई में यूज़ किया था जब बोहो कॉर्नर बनाया था, तो एक वो था मेरा, तो अभी दूसरे को मैंने इस साइड यहाँ पर यूज़ कर लिया है।
और क्योंकि नीचे वॉल पर थोड़े से स्पॉट वगैरह हैं और जगह से थोड़ा सा हटा हुआ है वो सीमेंट वगैरह, दूसरी चीज़ थोड़ा इसका लुक भी इन्हेंस हो जाएगा। कैसे वो मैं आपको अभी दिखाती हूँ। ये एक रमज़ान वाला पोस्टर था जो मैंने डीआईवाई किया था, तो इसमें मैंने इस तरह से ये एक डोरी लगाकर उसको यहाँ लगा लिया है, रमज़ान करीम लिखा हुआ है और बहुत अच्छा लग रहा है ये। आप यकीन कीजिए ऑन कैमरा ये सब चीज़ें इतनी अच्छी नहीं लग रही हैं जितनी आ, सामने से देखने में बहुत अच्छी लग रही हैं। आ, इसे कहते हैं ऑन कैमरा चौपसी होना। <laughs> वो बेचारे टंगने को राज़ी नहीं हो रहे थे। अब चलिए ये मैंने इस तरह से और जो है ये सारे लगा लिए हैं और इनसे बहुत अच्छा लुक आया है। ये एक्चुअली मैंने काफ़ी पहले अपने कपड़े वगैरह में लगाने के लिए सौ रुपये में सौ का एक पैक ख़रीदा था, मुझे इत्तेफाक से मिल गया था। मैंने काफ़ी कपड़ों में, काफ़ी ड्रेसेस में इनको यूज़ किया, फिर भी ये बचे हुए थे, तो अभी मैं इसको यहाँ लगा रही हूँ। और जब ये मतलब मेरा मूड चेंज होगा कुछ और करने का तो इन्हें हटा लूँगी मैं, ये मेरे ख़राब नहीं होंगे। अब ये एक मैंने गद्दा बिछा लिया है, तो उसको मैंने इस इस पर ये मेरे पास थी दरी टाइप में, ये बिछा ली है, तो अच्छा खासा थिक हो गया ये और काफ़ी कंफर्टेबल हो गया। और वहाँ मैंने ऑफ वाइट कलर का ही, ऑफ वाइट और गोल्डन मेरे पास बेडशीट थी, उसको मैंने यूज़ कर लिया है। अब ये इसका एक लुक आ रहा है। अब जो ये कॉर्नर है जो स्पेशली मुझे इस वक्त करना है डेकोर रमज़ान के हिसाब से, वो मैं कर रही हूँ। और सबसे पहले मैं यहाँ पे कुरान शरीफ प्लेस कर रही हूँ और ये देखिए इस तरह से, क्योंकि ऐसा नहीं है कि रमज़ान के अलावा कुरान, नमाज़, ये सब सब चीज़ें होती हैं, बट रमज़ान में ये होता है ना कि कुछ भी काम किया और काम करते ही आप बस फ़ौरन जैसे फ़ारिग हुए इस काम से आपने लिया कुरान शरीफ पढ़ने बैठ गए, कुछ भी इबादत करने बैठ गए, मतलब मोस्टली टाइम आपको इबादत में रहना है। नॉर्मल डेज़ में आप चाह कर भी नहीं कर पाते हैं इतना। तो ये सारे डी आई वाइज मैंने आपसे अभी अपने प्रीवियस वीडियो में शेयर किए हैं, तो ये सब मैंने ऐसे प्लेस कर दिए। मैंने टूटे हुए कांच के बचे हुए बिल्कुल ऐसे जिन्हें कि फेंक दिया जाता उन पीसेस से बनाए हैं और आप इनका वीडियो देख सकते हैं। ये टूटा हुआ एक कप था, इस, इसको मैंने यूज़ किया है। ये मैंने बनाया था, आपको दिखाया था अभी, ये मैंने यहाँ यूज़ कर रही हूँ। ऐसा होता है ना पानी वगैरह रखना, अभी तो मैं इस तरह से ऑब्वियसली कि थोड़ा डेकोर के पर्पज़ से चीज़ों को ज़्यादा वो कर रही हूँ, लेकिन पानी वगैरह रखना है, कुछ रखना है तो एज अ कोस्टर यूज़ हो जाएगा। और ट्रे पे ही मैं जैसे छोटे एक कुरान शरीफ नहीं होता बट पंचसूरा वगैरह टाइप में होता है, तो वो मैं यहाँ रख सकती हूँ। और सब चीज़ें हैंडी हैं तो आप जल्दी से, और ये कॉर्नर बिल्कुल साफ़ सुथरा है, आप आकर यहाँ बैठ गए, बच्चे आ गए यहीं। हमने वैसे भी ज़मीन में ही इस बार सारा ही सब कर लिया है ताकि ईज़िली सब बैठ सकें और खाना, रोज़ा, अफ्तार, सब चीज़ इबादत वगैरह आसान रहे करना। तो यहाँ पे फटाफट आप उठा सकते हैं। बच्चों का भी कुरान शरीफ मैं यहीं प्लेस कर लूँगी और नहीं तो वो उधर अपने रूम में रखना चाहेंगे तो उधर सही है। और ये जानमाज़ हैं जिन पे नमाज़ हम पढ़ते हैं तो ये इनको मैं यहीं रख रही हूँ। और ये जो ग्रीन वन है ये मेरे डैडी की है, वो यूज़ करते थे तो ये मेरे पास है उनके एज आ उनकी मतलब निशानी के तौर पे और मैं इसे हमेशा साथ रखती हूँ। और इस पर ही नमाज़, कोशिश मेरी यही होती है कि मैं इस पर ही पढ़ूँ। इस पर उनके उन्होंने वो इतनी नमाज़ पढ़ते थे कि उनके पैरों के निशान इसमें बने हुए हैं, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है इसको यूज़ करना। आ, देखें इस तरह से मैंने ये सारी लाइट्स लगा ली हैं बिकॉज़ हम और सब डेकोर पे ध्यान ना देकर लाइट्स पे बहुत ध्यान देते हैं। घर कभी भी सजाते हैं तो मैं लाइट को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस देती हूँ और काफ़ी लाइट्स इस वजह से मेरे पास यहाँ रखी रहती हैं कि मैं यूज़ करती हूँ और रात में भी दो चार लाइट्स इस तरह की जलाकर छोड़ती ज़रूर हूँ, स्पेशली कुरान जहाँ रखा हो या कुछ ऐसे। तो अब ये मैंने जो भी था आपने देखा सब वहाँ पर लगा लिया है, सारी चीज़ें सब जो हैंडी हैं वो डेकोर इस तरह से कर लिया है। और बस इसी रूम को मैं और आगे कैसे थोड़ा सा इन कॉर्नर्स को डेकोर करूँगी वो आप देखिएगा। और फिर बस इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, मुझे भी दुआओं में याद रखिए, अपना ध्यान रखिएगा, अच्छे से रोज़े रखिए, खुश रहिए, अच्छे से नवरात्रे रखिए सब लोग और सेहत का ध्यान रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल then bye.